अध्याय दो फिर तीसरे दिन गलील के काना में किसी का ब्याह था और येशु की माता भी वहाँ थी येशु और उसके चेले भी उसी ब्याह में नेवते गए थे जब दाखरस घट गया तो येशु की माता ने उससे कहा के उनके पास दाखरस नहीं रहा येशु ने उससे कहा हे महिला मुझे तुझ से क्या काम अभी मेरा समय नहीं आया उसकी माता ने सेवकों से कहा जो कुछ वे तुम से कहे वही करना वहाँ यहूदियों के शुद करने की रीती के अनुसार पत्थर के छे मटके धरे थे जिनमें दो दो तीन तीन मन समाता था येशु ने उनसे कहा मटकों में पानी भर दो सो उन्होंने मुहा मुह भर दिया तब उसने उनसे कहा अब निकाल कर भोज के प्रधान के पास ले जाओ वे ले गए जब भोज के प्रधान ने वो पानी चखा जो दाखरस बन गया था और नहीं जानता था कि वो कहां से आया है परन्तु जिन सेवकों ने पानी निकाला था वो जानते थे तो भोज के प्रधान ने तूले को बुला कर उससे कहा हर एक मनुष्य पहले अच्छा दाखरस देता है और जब लोग पी कर छक जाते हैं तब मध्यम देता है परन्तु तूने अच्छा दाखरस अब तक रख छोड़ा है येश्यू ने गलील के काना में अपना ये पहला चिन दिखा कर अपनी महिमा प्रकट की और उसके चेलों ने उस पर विश्वास किया इसके बाद वो और उसकी मा था और उसके भाई और उसके चेले कफर नहूं को गए और वहां कुछ दिन रहे येहूदियों का फसा का पर्ब निकट था और येश्यू यरुशलेम को गया और उसने मंदिर में पैल और फेट और कबूतर के बेचने वालों और सर्राफों को बैठे हुए पाते और रसियों का गुड़ा बना कर साब फेडों और बैलों को मंदिर से निकाल करते और सर्राफों के पैसे पिठा दे और पीडों को उलट दे और कबुतर बेचने वालों से कहा इन्हें यहां से ले जाओ, मेरे पीता के भवन को बेवार का घर मत बनाओ तब उसकी चेलों को समरणा आया कि लिखा है तेरे घर की धुन मुझे खा जाएगी इस पर यहुदियों ने उससे कहा तू जो यह करता है तो हमें कौन सा चिन दिखाता है येशु ने उनको उत्तर दिया कि इस मंदिर को धा दो और मैं उसे तीन दिन में खड़ा कर दूँगा यहुदियों ने कहा इस मंदिर के बनाने में 46 वर्ष लगे हैं और क्या तू उसे तीन दिन में खड़ा कर देगा परंतु उसने अपने देह के मंदिर के विशे में कहा था सो जब वो मुर्दों में से जी उठा तो उसके चेलों को स्मरण आया कि उसने ये कहा था और उन्होंने पवित्र शास्त्र और उस वचन की जो ये शुने कहा था प्रतीती की जब वो यरुशले में फसह के समय पर्व में था तो बहुतों ने उन चिन्नू को जो वो दिखाता था देखकर उसके नाम पर विश्वास किया परंतु ये शुने अपने आप को उनके भरोसे पर नहीं छोड़ा क्योंकि वो सब को जानता था उसे प्रियोजन ना था के मनुष्य के विशय में कोई गवाही दे क्योंकि वो आप ही जानता था के मनुष्य के मन में क्या है